N T A U G C NET यानी Nimi G net app, complete study notes, live mock test for paper first and second, old year question paper 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक for paper first and second. Download it on Google Play Store, link given in video description box.
Subscribe कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से। करते हैं ब्लड रिलेशन के बारे में। दोस्तों वैसे तो ब्लड रिलेशन के क्वेश्चन करना आसान होता है, लेकिन काफ़ी बार हम कंफ्यूज हो जाते हैं। तो अगर आप कुछ स्टेप को ध्यान में रखोगे, कुछ टिप्स को ध्यान में रखोगे तो आपको किसी भी तरह का कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगा। तो चलिए मैं आपको कुछ स्टेप्स बताता हूँ जिनको आप ध्यान में रख के बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो देखिए, हमें क्वेश्चन के अंदर एक लड़का या लड़की, औरत, बूढ़ा, बुजुर्ग, इस तरह से कुछ दिया हुआ होता है। तो हमें क्या करना है कि अगर कोई मेल है तो उसके सामने प्लस का निशान लिखेंगे और अगर कोई फीमेल है तो उसके सामने माइनस का निशान रखेंगे, क्योंकि इससे हमें कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगा और हमें पता चल जाएगा कि कौन लड़का और कौन सी लड़की है। देखिए अगर कोई आर नाम का लड़का है तो उसके आगे आर प्लस लिखेंगे और अगर लड़की है तो एस माइनस, इस तरह से लिखेंगे। कोई भी हम नाम दे सकते हैं जैसे एस पी आर क्यू, जो भी हमें देना है, बस प्लस और माइनस का हमें ध्यान में रखना है। और आगे आता है दोस्तों टिप्स नंबर टू। इसके अंदर क्या होता है कि अगर हमारा सेम लेवल है, जैसे कि भाई बहन है या कोई चाचा का लड़का है या पति पत्नी है, दोस्त है, तो उसके अंदर हम इस तरह से डिनोट करेंगे उसे, ठीक है। और तीसरे नंबर पे आता है दोस्तों, अगर हमसे एक स्टेप ऊपर कोई रिश्ता है हमारा, जैसे कि हमारे पापा हो गए, हमारे चाचा हो गए या इस तरह से कोई भी हो गया, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इस तरह से ऊपर से लेके नीचे इस तरह का साइन लगाएंगे। और आगे आता है दोस्तों, अगर हमसे दो लेवल ऊपर का कोई रिश्ता है, जैसे कि हमारे कोई दादा है, नाना है, दादी है या नानी है, इस तरह का कोई रिलेशन है, तो इसमें हम इस तरह का पोजीशन, इस तरह की पोजीशन हम बनाएंगे। तो दोस्तों अब हम इसके ऊपर क्वेश्चन करके देखते हैं कि किस तरह से हमारे क्वेश्चन बिल्कुल आसानी से हो सकते हैं। दोस्तों हम बात करते हैं जुलाई 2018 के क्वेश्चन पेपर से ही, ठीक है। अब इसमें देखिए दोस्तों, ये हमारा क्वेश्चन नंबर 24 है। एक महिला ने अपने पति से राकेश का परिचय कराते हुए कहा। अब दोस्तों हमें यहाँ पे एक एक लाइन को लेके चलना है, थोड़ी थोड़ी लाइन को लेके चलना है ताकि हमें आसानी से समझ में आ सके। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे इसने कहा कि एक महिला ने, देखिए हमने यहाँ पे पहले एक महिला इस तरह से लिख लिया और इसके सामने माइनस का निशान लगा दिया। इससे हमें पता चल रहा है कि ये कोई पर्सन है, ये फीमेल है। आगे देखिए, अपने पति से राकेश का परिचय कराते हुए, अपने पति, ये इसका हस्बैंड हो गया, ठीक है, और राकेश का परिचय, ये देखिए ये राकेश है, ये महिला है, अपने पति से राकेश का परिचय करवा रही है। तो अब हम आगे देखते हैं कि आगे क्वेश्चन में क्या कहा है। इसके भाई के पिता, अब ये कह रही है कि इसके भाई के पिता यानी कि राकेश के भाई, यानी कि राकेश के भाई के पिता, इस तरह से हमने लिख दिया। यहाँ पे दोस्तों हमें एक एक जो स्टेप है ना वो बड़े बड़े ध्यान से करना है। अब देखिए राकेश लिख दिया, फिर आगे भाई लिख दिया, इन दोनों के सामने प्लस प्लस लगा दिया तो हमें पता चल रहा है कि ये मेल है। और फिर हमने ये इस तरह से लिख दिया, इस तरह से हॉरिजेंटल लिख दिया, हॉरिजेंटल साइन दे दिया, इससे क्या पता चल रहा है कि इन दोनों का लेवल सेम है। और इसके भाई के पिता, पिता को हमने यहाँ पे लिख दिया, इतना लिख दिया दोस्तों। आगे हम देखते हैं आगे क्या है कि इसके भाई के पिता, इसके भाई के पिता, देखिए इसके भाई के पिता मेरे दादा के इकलौते पुत्र है, यानी कि मेरे दादा के इकलौते पुत्र, यानी कि जो महिला है उसके दादा के इकलौते पुत्र क्या होंगे, ये हो गए, यानी कि महिला के जो पिता है वो उसके दादा के इकलौते पुत्र हो गए, ये यहाँ पे आ गई। और ये क्या कह रहा कि इसके भाई के पिता, यानी कि राकेश के भाई के पिता ये हो गए पी, और महिला के दादा के इकलौते पुत्र हो गए एफ, यानी कि यहाँ पे आपको पता चलेगा कि एफ जो, यानी कि जो पी और एफ है ये दोनों के दोनों एक ही पर्सन है, एक ही आदमी है ये दोनों के दोनों, ठीक है, यहाँ से हमें पता चल रहा है। तो दोस्तों यहाँ से क्या होगा कि अब देखिए दादा के दादा, दादा का बेटा क्या होता है अपना, और इसने कहा है कि इकलौते पुत्र, इकलौते पुत्र का मतलब क्या हुआ, उसका बाप, यानी कि जो महिला है उसका पिता और राकेश का भाई है उसका पिता, ये दोनों के दोनों एक ही आदमी है। तो क्या हुआ इसका मतलब कि जो महिला है, राकेश है और ये राकेश का भाई है, ये तीनों के तीनों आपस में भाई बहन है। तो इससे हमें अपना जो आंसर आएगा दोस्तों वो क्या आएगा कि जो महिला है वो राकेश की क्या लगती है, बहन लगती है। तो दोस्तों यहाँ से देख सकते हैं कि जो महिला है वो राकेश की क्या लगती है, बहन लगती है। तो इस तरह से यहाँ पे हम बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। और दोस्तों आप इस वीडियो को रोक के देख लेना, आसानी से ये ग्राफ आपको समझ में आ जाएगा। और अगर कोई बात समझ में ना आए तो वो आप हमसे पूछ सकते हैं। और आगे देखते हैं दोस्तों आगे कौन सा क्वेश्चन है। अब ये देखिए दोस्तों हम अगला क्वेश्चन देखते हैं 24। इसमें कहा है कि अजय राकेश का दोस्त है। तो सबसे पहले हम अजय और राकेश का रिलेशन इस तरह से लिख लेंगे। एक बुजुर्ग की ओर इशारा करते हुए अजय ने राकेश से पूछा वह कौन है, यानी कि अजय ने राकेश से पूछा एक बुजुर्ग की ओर इशारा करते हुए कि वो कौन है, यानी कि एक ये बुजुर्ग है, इसकी ओर इशारा करते हुए अजय ने राकेश से पूछा कि ये कौन है। ठीक है, आगे देखते हैं। राकेश ने कहा, अब देखो राकेश बता रहा है, ये जो राकेश है ये बता रहा है कि उसका बेटा मेरे बेटे का चाचा है, यानी कि उसका बेटा, बुजुर्ग का बेटा, ये हमने लिख लिया, ड्रॉप डाउन नीचे की तरफ ऐसे लिख लिया, बुजुर्ग का बेटा राकेश के बेटे का चाचा है। तो दोस्तों यहाँ पे आप एक बार इस फिगर को अच्छे से देखिए और इसमें जो बातें लिखी है इन दोनों को पढ़िए, आपको ये पूरा का पूरा ग्राफ बिल्कुल समझ में आ जाएगा। अब देखिए दोस्तों आगे हम देखते हैं।
कि ये देखिए इसने कहा है कि मेरे बेटे का चाचा, यानी कि मेरे बेटे का अंकल क्या होता है, अब राकेश का क्या होगा, यानी कि सेम रिलेशन हो जाएगा, सेम लेवल का रिलेशन हो जाएगा, भाई का हो जाएगा, ठीक है। और जो भाई का जो पिता होता है वो क्या होता है अपना, वो होता है बाप होता है। और यहाँ पे देखिए दोस्तों हमें पता चल रहा है कि राकेश के बेटे का चाचा हो गया ये, ठीक है। और जो अपने बेटे का चाचा जो होता है वो अपना क्या होगा, अपना भाई हो जाएगा, और अपने भाई का जो पिता होता है वो अपना भी पिता होता है। तो यहाँ से अपना आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों, ये फादर आ जाएगा, यहाँ से आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इस ग्राफ को आप अच्छे से देखना, आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएगा। अगर और दोस्तों एक चीज़ और यहाँ पे ध्यान देने वाली है कि हमने प्लस और माइनस कहीं भी नहीं लगाया। तो दोस्तों प्लस माइनस का यूज़ हमने इसलिए नहीं किया क्योंकि इसके अंदर सभी के सभी मेल की बात हो रही है, कहीं भी फीमेल का जिक्र नहीं है, तो इसलिए हमने प्लस माइनस का जो जो ट्रिक है वो यहाँ पे हमने नहीं लगाई। अब ये देखिए दोस्तों हमारे पास अगला क्वेश्चन है, इसमें कहा है कि सी और डी बहनें हैं। तो सबसे पहले हमने सी और डी का रिलेशन यहाँ पे इस तरह से लिख लिया, सी और डी दो बहनें हैं। उसके बाद में ए और बी भाई है, उसके बाद में हमने ए और बी दोनों का लिख लिया, ए और बी दोनों भाई और इनके सामने प्लस प्लस निशान लगा दिया। अब देखिए ई जो है ए का पुत्र है, ई जो है ए का पुत्र, इस तरह से हमने लिख लिया। जो ये ई है ए का बेटा है, इस तरह से हमने लिख लिया। अब देखिए और डी का भाई है, यानी कि ई जो है ए का तो पुत्र है और डी का भाई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस तरह से हमने ये लिख दिया और यहाँ पे हमने ब्रदर लिख दिया। अब देखते हैं कि बी का सी से क्या संबंध है, यानी कि इस बी का इस सी से क्या संबंध है, ये हमें देखना है। तो देखिए हम क्या किस तरह से निकालते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखिए कि इसने पहले ही कहा था कि सी और डी बहनें, ये दोनों की दोनों बहनें हैं, यानी कि जो रिलेशन डी का बी के साथ होगा वही सी का बी के साथ होगा। अब हम देखते हैं कि डी का बी के साथ क्या रिलेशन है। अब देखिए यहाँ से हमने जब ग्राफ ड्रॉ किया था तो उसमें पता चला कि जो डी है वो ई की बहन है, यहाँ से हमें पता चल रहा है, ठीक है। और जो ई है, ई जो है ए का बेटा है, तो क्या हुआ कि जो डी है वो ए की भी बेटी हो गई, यहाँ से आपको पता चल रहा है। क्योंकि अब इसमें देखिए दोस्तों ई जो है ए का बेटा है, ठीक है, और जो ई है डी का भाई है। तो क्या हुआ कि जो डी है डी ए की बेटी हो गई, यहाँ से हमें पता चल रहा है, ठीक है। और ए जो है बी का भाई है, यानी कि अब क्या होगा, यहाँ से हमारा क्या निकल के आ रहा है कि जो बी है वो डी का क्या हो जाएगा, चाचा हो।
यानी कि यहाँ से हमें क्या पता चल रहा है कि डी और बी का क्या संबंध है, चाचा का रिलेशन है इसके अंदर। तो दोस्तों आप ये ग्राफ देखना आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएगा। और दोस्तों इस पीडीएफ में हमने और भी काफ़ी तरह के क्वेश्चन दे रखे हैं आपकी प्रैक्टिस के लिए, जो हमारे पीछे जो क्वेश्चन पेपर में रिपीट हुए हैं वो अच्छे से। तो आज के लिए बस इतना ही। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
N T A U G C net यानी Nimi G net, download it on Google Play Store.
Hello नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम rohtash nimi है और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Nimi g net पर। दोस्तों आज हम मैथमेटिकल रीजनिंग के अंदर डायरेक्शन एंड डिस्टेंस के क्वेश्चन करने वाले हैं और इसकी कुछ ट्रिक्स देखने वाले हैं कि किस तरह से हम इन क्वेश्चन को बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। और इसमें से दोस्तों लगभग हर बार क्वेश्चन आने की संभावना रहती है और काफ़ी क्वेश्चन आज तक UGC NET paper first में आए हैं। तो ये टॉपिक करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना।
दोस्तों अगर आप चाहें तो हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको बहुत अच्छे तरीके से स्टडी करवाएंगे। नंबर एक पे दोस्तों हम आपको ऑल टेन यूनिट Study Notes देंगे न्यू अपडेटेड सिलेबस के अनुसार, प्लस में सितंबर दो हज़ार बीस में जो क्वेश्चन आए हैं उसके अनुसार हमने ये नोट्स तैयार किए हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको ऑल टेन यूनिट के Videos देंगे, एड फ्री Videos आपको मिलने वाली है। इसके साथ साथ नंबर तीन पे दोस्तों हम आपको दो हज़ार बारह से लेकर दिसंबर दो हज़ार उन्नीस तक सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में विद आंसर की आपको मिलने वाले हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको दो हज़ार बारह से लेकर दिसंबर दो हज़ार उन्नीस तक टीचिंग के क्वेश्चन अलग देंगे, रिसर्च के अलग देंगे, कम्युनिकेशन के अलग देंगे। इस तरह से सभी यूनिट के क्वेश्चन आपको अलग अलग मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको मोस्ट रिपीटेड होने वाले क्वेश्चन के बारे में बताएंगे, प्लस में आपको नोट्स भी देंगे। इसके साथ साथ दोस्तों फ्री में हम आपको दो हज़ार बारह से लेकर दिसंबर दो हज़ार उन्नीस तक old year question paper second भी देंगे विद आंसर की। और इसके साथ साथ दोस्तों हम आपका Live Mock Test लेंगे यूट्यूब पे। तो दोस्तों अगर आपको एक कोर्स ज्वाइन करना है तो हमें जल्दी से जल्दी व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कीजिए या फिर लिंक हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है।
चलिए दोस्तों अब हम क्वेश्चन करने की कोशिश करते हैं। और क्वेश्चन करने से पहले हमें कुछ ट्रिक्स के बारे में पता होना चाहिए, बेसिक बातें पता होना चाहिए। देखिए जब हम डायरेक्शन और डिस्टेंस के क्वेश्चन करते हैं तो सबसे पहले हमें डायरेक्शन के बारे में पता होना चाहिए कि ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ कौन सी है। कई दोस्त इसमें भी कंफ्यूज हो जाते हैं, तो सबसे पहले हम इसके बारे में देख लेते हैं। देखिए ईस्ट होते हैं जो पूर्व की दिशा होती है उसे हम कहते हैं ईस्ट, वेस्ट जो होती है वो जो पश्चिम की दिशा होती है जहाँ पे सूरज छिपता है वो वो कहते हैं, और जो उत्तर की दिशा होती है उसे हम नॉर्थ कहते हैं, और दक्षिण की जो होती है उसे हम साउथ कहते हैं। तो इस तरीके से सबसे पहले बेसिक चीज़ ये हमें पता होना चाहिए। और इसके अंदर एक चीज़ आप ध्यान में रखना दोस्तों कि थोड़ी सी बेसिक चीज़ समझने वाली है, वैसे तो हर कोई अपने हिसाब से क्वेश्चन करता है कि जब भी आप क्वेश्चन करो तो इस तरह से आप बनाने की कोशिश करना अपनी figure, east west north south इस तरीके से, ठीक है। यानी कि आपका जो चेहरा है वो इसकी तरफ होना चाहिए, नॉर्थ की तरफ होना चाहिए।
और जो आपका दायां जो हाथ है वो होना चाहिए ईस्ट की तरफ और बायां जो हाथ है वो होना चाहिए वेस्ट, वेस्ट की तरफ होना चाहिए। इसकी भी मैं फिगर आपको बना के दिखाऊंगा, एक मिनट रुकिए। देखिए जैसे हम बनाते हैं कि एक ये कोई लड़का है यहाँ पे है और इसका ये इस तरीके से यहाँ पे खड़ा हुआ है यहाँ पे, यानी कि इसका जो राइट हैंड है वो ईस्ट की तरफ है और जो इसका लेफ्ट हैंड है वो वेस्ट की तरफ है और इसका जो चेहरा है वो नॉर्थ की तरफ है। इस तरीके से आपको ये बनानी है, ठीक है। और आगे हम देखते हैं कि इसके अलावा भी जो डायरेक्शन होती है वो क्या होती है। अब एक चीज़ और हो, अब कुछ डायरेक्शन और होती है इनके अंदर, बीच में जो डायरेक्शन होती है, देखिए जैसे ये वेस्ट और नॉर्थ के बीच में जो डायरेक्शन होती है उसे हम नॉर्थ वेस्ट कहते हैं और वेस्ट और साउथ के बीच में होती है उसे हम साउथ वेस्ट कहते हैं। ये चीज़ें भी आपको पता होना चाहिए दोस्तों, क्योंकि इनका भी हमारे क्वेश्चन पेपर में यूज हो सकता है। और हमें दाएं और बाएं किस तरीके से मुड़ना है क्वेश्चन के अंदर आएगा वो भी हम देखेंगे। सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ कौन सी है और हमें किस तरह किस तरफ मूव करके खड़ा होना है ताकि हम अच्छे से क्वेश्चन कर सकें। और इसके अंदर और चीज़ें देखते हैं, जैसे हम ये भी आप फिगर देख सकते हो, इसमें भी आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी सारी की सारी डायरेक्शन। और, और इसके अंदर देखते हैं जैसे कि देखिए इसके अंदर क्या होता है, अपने आप को हमेशा उत्तर की तरफ करके देखिए, ये चीज़ मैंने आपको बता दी थी। और जिस तरीके से देखिए इसके अंदर क्या कहा जाएगा, हमें क्वेश्चन के अंदर ये कहा जाएगा कि हमें दाएं मुड़ना है बाएं मुड़ना है। जब वो दाएं मुड़ने की बात करें तो हमें दोस्तों जो क्लॉक हमारी चलती, घड़ी जिस तरीके से चलती है उस तरह से हमें मुड़ना है। जब दाएं दाएं कहें तो वो ये सारी की सारी चीज़ें जब हम क्वेश्चन करेंगे तो उसमें आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। और एक जो चीज़ है दोस्तों इसके अंदर जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, जो हर बार क्वेश्चन पेपर में पूछी जाती है, उसी के बेस पे क्वेश्चन आते हैं, वो है दोस्तों पाइथागोरस प्रमेय में हमारा जो फॉर्मूला है वो लागू होता है। ये जो फॉर्मूला है दोस्तों ये हमने टेंथ क्लास के अंदर किया हुआ है। जैसे कि हमें एक त्रिभुज दे, दे दिया जाता है, जैसे कि इसके अंदर हमें एक सिचुएशन बन जाती है और वो सिचुएशन एक त्रिभुज के आकार की होती है, ट्राइंगल के आकार की बन जाती है सिचुएशन। तो उसके अंदर हमें ये पता करना होता है कि यहाँ से लेके यहाँ तक की डिस्टेंस कितनी है, तो उस टाइम हमारा पाइथागोरस प्रमेय फॉर्मूला लागू होता है। और इस फॉर्मूले के अनुसार क्या होता है दोस्तों, जो कर्ण जो होता है, कर्ण यानी कि डायगोनल जो होता है हमारा, ये जो होता है ये इक्वल टू किसके होता है, लंब प्लस आधार। लंब मीन्स जो ये हाइट है इसका स्केयर प्लस में आधार यानी कि बेस है इसका। तो इस बेस पे हम क्वेश्चन निकालते हैं। और यहाँ पे आप अगर इंग्लिश में देखना चाहे तो यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए जैसे पाइथागोरस प्रमेय में होता, इसका फॉर्मूला क्या होता है, A square plus B square. A ये हो गया और बी ये हो गया, इसका ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर इक्वल टू किसके होता है, सी का स्क्वायर, यानी कि जो हमारा डायगोनल है, कर्ण जो है, उसके स्क्वायर के इक्वल टू होता है। और हमें जैसे इसके अंदर ए निकालना है, मान के चलिए हमें ये निकालना है, तो ये किसके इक्वल टू होगा, यहाँ पे ये जो बी है दोस्तों यहाँ के माइनस हो जाएगा, बी का स्क्वायर यहाँ पे माइनस हो जाएगा। और हमें सिंगल ए निकालना है तो इसका अंडर रूट होगा, इसका जो स्क्वायर रूट है वो हमें तोड़ना पड़ेगा। तो इस तरीके से हम निकाल सकते हैं और इसी तरीके से बी निकाल सकते हैं और सी निकाल सकते हैं। और ये ज़्यादा अच्छे से आपको जब हम क्वेश्चन करने वाले हैं अभी, उसमें आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए, और इसके अंदर यही सारी चीज़ें ये मैं आपको अभी बताने वाला हूँ क्या है, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं वैसे हिंदी में पढ़ना चाहे तो। अब हम क्वेश्चन करके देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन से आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। अब देखिए, इसने कहा है कि संध्या अपने घर से शुरू होकर पूर्व दिशा में चार किलोमीटर जाती है। एक मिनट दोस्तों, यहाँ पे इसका जो साइज़ है हम वो छोटा कर लेते हैं। देखिए, इसमें कहा है कि संध्या जो है वो अपने घर से शुरू होकर पूर्व दिशा में चार किलोमीटर जाती है। अब सबसे पहले हमें क्या करना है दोस्तों, सबसे पहले हमें जो ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ जो है वो डायरेक्शन हमें डिफाइन करनी है। तो हम कर लेते हैं, जैसे ये हमने कर लिया ईस्ट, ये कर लिया वेस्ट, और ये कर लिया नॉर्थ, ये कर लिया हमने साउथ, जिस तरह से मैंने आपको बताया था। अब देखिए, संध्या अपने घर से पूर्व की ओर चलती है चार किलोमीटर। अब देखिए, यह ये इस तरफ जाएगी, ठीक है, तो इस तरफ जाएगी तो जिस तरफ हमें जाना है उस तरफ हम जाएंगे और हमारा जो दायां और बायां है वो हाथ देखेंगे कहाँ होगा। देखिए, हमारा चेहरा इस तरफ है, हम इस तरफ देखते हुए जा रहे हैं, इस तरफ देखते हुए जा रहे हैं, तो हमारा दायां और बायां हाथ कहाँ होगा दोस्तों, वो बताइए। हमारा जो दायां हाथ होगा वो इस तरफ होगा और बायां हाथ होगा वो हमारा इस तरफ होगा, यानी कि राइट हैंड यहाँ पे होगा और लेफ्ट हैंड हमारा यहाँ पे होगा। तो ये चीज़ हमें ध्यान में रखना ज़रूरी है, यानी कि ये थोड़ा समझना ज़रूरी है। जिस तरफ हम देख के चल रहे हैं उसके राइट साइड में हमारा होता है दायां हाथ और जो बायां होता है वो हमारा लेफ्ट साइड में होता है। अब देखिए, अब इसके अनुसार देखते हैं कि किस तरह से हमारा क्वेश्चन होगा। देखिए, इसने कहा है कि इसने कहा है कि संध्या अपने घर से शुरू होकर पूर्व दिशा में चार किलोमीटर जाती है। तो हम मान लेते हैं ये यहाँ तक चार किलोमीटर हो गया, ये हो गया चार किलोमीटर तक यहाँ तक वो जाती है। फिर वह दाईं ओर मुड़ जाती है। अब देखिए, अब ये बात आती है दाईं ओर मुड़ जाती है। दाईं ओर मुड़ने का मतलब इस तरफ मुड़ना है या इस तरफ मुड़ना है, ये हमें ध्यान में रखना है। और ये चीज़ मैंने अभी भी बताई आपको कि हमारा इस तरफ मुंह है, इस तरफ देखते हुए हम जा रहे हैं, तो हमारा जो दायां जो होगा दोस्तों वो इस तरफ होगा। तो यहाँ पे हम कितने तरह कितना किलोमीटर मुड़ते हैं, तीन किलोमीटर मुड़ते हैं। यहाँ पे हम तीन किलोमीटर चल लिए, यहाँ पे हमें तीन किलोमीटर चले।
अब हमें बताना है उसके घर तक पहुंचने के लिए सबसे कम दूरी कौन सी है। अब देखिए वो उसका घर कहाँ था, घर यहाँ पे था संध्या का। अब उसे घर में पहुंचना है, दोबारा घर में जाना है, तो उसकी सबसे कम दूरी कौन सी होगी? सबसे कम दूरी तो दोस्तों ये यहाँ से लेके यहाँ तक हमारी ये दूरी होगी। तो ये दूरी हमें निकालनी है और यहाँ पे हमारा क्या क्या लगेगा दोस्तों, यहाँ पे हमारा पाइथागोरस प्रमेय का जो फॉर्मूला था वो लगेगा। और उसके अनुसार क्या होता है दोस्तों, A square plus B square equal to C square. यहाँ पे ए बी सी कौन सा है दोस्तों, ए जो है हमारा ये चार है, बी हमारा ये तीन है और सी जो है हमारा ये है दोस्तों डायगोनल, ये हमें निकालना है। अब देखते हैं कि ये क्वेश्चन किस तरह से निकलेगा। चलिए मैं इरेज कर देता हूँ ताकि अच्छे से समझ में आ जाए। अब देखिए ये क्वेश्चन कैसे निकलेगा। ये क्वेश्चन निकलेगा हमारा, हम चार का स्क्वायर कर देते हैं, तीन का स्क्वायर कर देते हैं और यहाँ पे सी का स्क्वायर, यानी कि जो ये डिस्टेंस हमें निकालनी है ये आ जाएगी। अब इन दोनों का स्क्वायर करते हैं, चार चौके सोलह, तीन तिया नौ, ये आ जाएगा सी का स्क्वायर। सोलह और नौ कितना हो गया दोस्तों, ये हो गया हमारे पास पच्चीस। पच्चीस अब कहाँ पे लिखे हम, यहाँ पे लिख देते हैं पच्चीस इक्वल टू सी का स्क्वायर हमारे पास ये आ गया। अब यहाँ से हमारे पास सी स्क्वायर क्या आया दोस्तों, सी स्क्वायर जो आया है हमारे पास पच्चीस आया है। और अगर हमें ओनली सी निकालना है तो सी निकालने के लिए क्या होगा दोस्तों, पच्चीस जो है इसका अंडर रूट होगा। अंडर रूट करने पे सी क्या आ जाएगा, पाँच आ जाएगा दोस्तों। तो संध्या जहाँ पे अभी वो खड़ी है और उसके घर की जो दूरी है वो क्या होगी दोस्तों, पाँच किलोमीटर हो जाएगी। तो इस तरह से ये क्वेश्चन आप बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। और अगर आपको किसी भी तरह की कोई कन्फ्यूज़न है, कोई बात समझ में नहीं आई है, तो वो आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स के ज़रिए, या आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर मैं आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दे दूँगा। और अब हम देखते हैं दोस्तों, अब हम अगला क्वेश्चन करके देखते हैं जिससे आपको और भी अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। अब ये देखिए, इसने कहा है कि मोहन ने अपने घर से शुरुआत की और पूर्व दिशा में चलना शुरू किया। अब इसके अंदर भी वही बातें करते हैं हम। इसके अंदर ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ लिख लेते हैं। ये हो गया ईस्ट, ये हो गया वेस्ट, ये हो गया नॉर्थ और ये हो गया साउथ। अब इसके अंदर देखिए दोस्तों, मोहन ने अपने घर से शुरुआत की और पूर्व दिशा की ओर चलना शुरू कर दिया, यानी कि इस तरफ उसने आना शुरू कर दिया। पाँच किलोमीटर की दूरी तय करने के बाद अब उसने, हम मान लेते हैं यहाँ तक उसने पाँच किलोमीटर दूरी तय कर ली। वह दाईं ओर मुड़ा। अब दाईं ओर मुड़ा मतलब इस तरफ मुड़ा, ये हमें देखना है दाईं कौन सा बाईं कौन सा, ये मैंने आपको ऑलरेडी बताया है। दाईं ओर मुड़ा और वो तीन तीन किलोमीटर चला। अब दाईं ओर मुड़ा और तीन किलोमीटर चला, और पहले कितना चला था, पाँच किलोमीटर। अब आगे देखते हैं, वह फिर दाईं ओर मुड़ा। अब देखिए यहाँ पे हमें ध्यान में रखने वाली है कि अब इसका चेहरा किस तरफ है, इस तरफ चेहरा है इसका। वह फिर दाईं ओर मुड़ा। अब देखिए यहाँ पे उसका दायां बायां कौन सा होगा, यानी कि राइट और लेफ्ट कौन सा होगा। यहाँ पे इसका दायां यानी कि जो राइट है वो ये साइड होगी दोस्तों, इस तरफ की जो साइड है वो होगी इसकी राइट साइड। फिर क्या है कि ये पाँच किलोमीटर चला, यानी कि इस तरफ मुड़ के ये पाँच किलोमीटर दोबारा फिर चला। अब देखिए इसके बाद उसने दाहिनी ओर दोबारा फिर दायां कह रहा है दोस्तों, तो दायां अब कौन सा होगा। अब देखिए अब इसका चेहरा इस तरफ है, यानी कि ये इस इस तरह से चल रहा है। अब इसका दायां कौन सा होगा दोस्तों, अब इसका दायां इस तरफ होगा। और मैंने आपको पहले भी बताया था कि दायां बायां जो राइट जो होता है, दायां जो होता है, उसको हम क्लॉकवाइज यानी कि जिस तरह से हमारी घड़ी चलती है उस साइड में हम मुड़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये दाईं तरफ मुड़ा और साठ डिग्री सॉरी तीस डिग्री यानी कि तीस डिग्री ये मान लेते इस तरीके से ये तीस डिग्री मुड़ा और छः किलोमीटर की दूरी तय की। अब ये मान लेते ये छः किलोमीटर चला, यहाँ पे इस तरीके से तीस डिग्री मुड़ के ये कितना चला, छः किलोमीटर चला। वह किस दिशा में है और वह अपने घर से कितनी दूरी पर है, ये हमें बताना है दोस्तों। यहाँ पे दो क्वेश्चन है, पहला वह किस दिशा दिशा में है और वह अपने घर से कितनी दूरी पे है। अब देखिए यहाँ पे हमें क्या मिल गया, एक चीज़ देखिए, ये हमें क्या मिल गया, एक डायगोनल मिल गया जिस पे हमारा पाइथागोरस प्रमेय फॉर्मूला लागू होगा। अब इसमें हम देखते हैं हमारे पास क्या क्या है। अब देखिए ये जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस इन्होंने बता दी छः किलोमीटर है, और ये जो डिस्टेंस है दोस्तों, ये जो डिस्टेंस है ये ये हमारे तीन किलोमीटर, ये देखिए यहाँ से हमारी आ गई, यानी कि मैं इसको यहाँ पे लिख देता हूँ, एक मिनट रुकिए, ये इरेज कर देता हूँ एक बार और यहाँ पे लिखता हूँ मैं। यहाँ पे देखिए ये हमारा इस तरीके से ग्राफ बन गया। यहाँ पे ये छः किलोमीटर आ गया और ये हमारा तीन किलोमीटर, क्योंकि ये देखिए ये जो तीन किलोमीटर है ये इक्वल टू इसके होगा, ये छः और तीन आ गया। अब हमें जो डिस्टेंस निकालनी है दोस्तों, वो डिस्टेंस हमें, ये डिस्टेंस हमें निकालनी है। और ये डिस्टेंस हमारी कैसे निकलेगी, ये उसी तरीके से निकलेगी जो मैंने पाइथागोरस प्रमेय बताया था। इसमें ये कर्ण है दोस्तों हमारा, ये ऊंचाई है, हाइट है, और ये हमारा आधार है, ठीक है। तो ये यानी कि हमारा बेस है। तो इस बेस पे जो हमारा पाइथागोरस प्रमेय फॉर्मूला लगेगा वो आप लगा के निकाल के दिखाना मेरे को और बताना क्या इसका आंसर आएगा। ये बिल्कुल आसान है दोस्तों, बिल्कुल आसान है। अब इसमें फॉर्मूला लगाना बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन आ जाएगा।
और जो जो दोस्त इसका आंसर निकाले वो कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बताना हमें। और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों। दोस्तों आज हम मैथमेटिकल रीजनिंग में एज वाले क्वेश्चन करने वाले हैं। आपने काफ़ी तरह के ऐसे क्वेश्चन देखे होंगे जिसके अंदर पिता की जो उम्र होती है वो बेटे की उम्र से तीन गुना ज़्यादा दी हुई होती है और कहते हैं कि दस साल बाद उनकी उम्र इतनी हो जाएगी तो उनकी वर्तमान उम्र कितनी है। तो इस तरह के क्वेश्चन Ugc Net में भी काफ़ी क्वेश्चन आज तक आए हैं और आगे भी इनमें से आने की संभावना है। तो ये टॉपिक करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो इस वीडियो को आप पूरा देखना।
दोस्तों अगर आप चाहें तो हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको बहुत अच्छे तरीके से स्टडी करवाएंगे। नंबर एक पे दोस्तों हम आपको all ten unit study notes देंगे न्यू अपडेटेड सिलेबस के अनुसार, प्लस में सितंबर 2020 में जो क्वेश्चन आए हैं उसके अनुसार हमने ये नोट्स तैयार किए हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको ऑल टेन यूनिट के Videos देंगे, एड फ्री Videos आपको मिलने वाली है। इसके साथ साथ नंबर तीन पे दोस्तों हम आपको दो हज़ार बारह से लेके दिसंबर दो हज़ार उन्नीस तक सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में विद आंसर की आपको मिलने वाले हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको दो हज़ार बारह से लेके दिसंबर दो हज़ार उन्नीस तक टीचिंग के क्वेश्चन अलग देंगे, रिसर्च के अलग देंगे, कम्युनिकेशन के अलग देंगे। इस तरह से सभी यूनिट के क्वेश्चन आपको अलग अलग मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको मोस्ट रिपीटेड होने वाले क्वेश्चन के बारे में बताएंगे, प्लस में आपको नोट्स भी देंगे। इसके साथ साथ दोस्तों फ्री में हम आपको दो हज़ार बारह से लेकर दिसंबर दो हज़ार उन्नीस तक old year question paper second भी देंगे विद आंसर की। और इसके साथ साथ दोस्तों हम आपका Live Mock Test लेंगे यूट्यूब पे। तो दोस्तों अगर आपको एक कोर्स ज्वाइन करना है तो हमें जल्दी से जल्दी व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कीजिए या फिर लिंक हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है।
दोस्तों ये हमारा दिसंबर दो हज़ार बारह के अंदर क्वेश्चन आया था और धीरे-धीरे हम सभी ईयर के दिखाएंगे कि कब कब क्वेश्चन आए हैं। इसमें इसमें कहा है कि दो व्यक्तियों में ए और बी की आयु का जोड़ कितना है, पचास वर्ष है। पाँच वर्ष पूर्व उनकी आयु का अनुपात पाँच अनुपात तीन था। ए और बी की वर्तमान आयु क्या है। देखिए दोस्तों अगर इस क्वेश्चन को करना चाहे तो हम पूरा डिटेल से करें तो वो भी कर सकते हैं, विद फॉर्मूले से करें तो, लेकिन हमें एग्ज़ाम के अंदर क्या होता है दोस्तों, जल्द से जल्द क्वेश्चन निकालने की कोशिश करनी होती है। तो यहाँ पे इसे हम शॉर्टकट तरीके से कैसे निकालेंगे वो देखेंगे। सबसे पहले देखिए इन्होंने कहा है कि ए और बी की आयु का जोड़ कितना है, पचास वर्ष है। तो इनमें चारों के चारों जो ऑप्शन है उनमें सभी में इनका जोड़ कितना है, पचास वर्ष दिया हुआ है। लेकिन अब दूसरा जो है इस पे हम ध्यान देते हैं, पाँच वर्ष पूर्व उनकी आयु का अनुपात पाँच अनुपात तीन था। ए और बी की वर्तमान आयु क्या है ये हमें बताना है दोस्तों। ठीक है, तो हम एक, एक टाइम के लिए मान के चलते कोई भी ऑप्शन ले लेते हैं, जैसे बी ऑप्शन हमने ले लिया तो ये यहाँ पे इन्होंने वर्तमान आयु दी हुई है पैंतीस और पंद्रह वर्तमान आयु दी हुई है। अगर हम इनमें पाँच पाँच वर्ष माइनस करते तो कितना आएगा, ये आ जाए, आ, आएगा हमारा तीस वर्ष और ये आएगा हमारा दस वर्ष।
अब देखिए क्या इनके अंदर जो अनुपात है वो पाँच अनुपात तीन का अनुपात आ रहा है या नहीं आ रहा। ये देखिए दस, ये देखिए तीस और दस का अनुपात है दोस्तों तीन अनुपात एक है, तो ये जो बी है हमारा वो नहीं होगा। अब देखिए अब हम ऑप्शन नंबर एक देखते हैं, ए जो है इसके अंदर तीस है और बीस है। तीस में से जब हम पाँच माइनस करेंगे और बीस में से पाँच माइनस करेंगे, ये ये हो जाएगा हमारा पच्चीस और ये हो जाएगा हमारा पंद्रह। अब देखते हैं पच्चीस और पंद्रह इनके अंदर अनुपात कितना है। इसके अंदर देखिए ये जाएगा पंजो पंजो पच्चीस, ये पाँच और ये पाँच ये पंद्रह। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इनका अनुपात कितना निकल रहा है, पाँच अनुपात तीन निकल रहा है और इन दोनों का जो जोड़ है वो भी पचास आ रहा है। तो इस तरह से दोस्तों हम शॉर्टकट तरीके से भी इस क्वेश्चन को कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से। और दूसरा जो तरीका वो आप जानते ही है कि माना एक ए व्यक्ति की आयु एक्स है तो बी की क्या होगी, पचास माइनस एक्स हो जाएगी। तो उस तरीके से भी हम कर सकते हैं। और आगे हम क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, आगे हम किस तरह से शॉर्टकट मेथड से करेंगे। और दोस्तों अगर आपको ये क्वेश्चन अभी भी समझ में नहीं आया तो आप हमें बता सकते हैं, आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज किया करें दोस्तों स्क्रीनशॉट के साथ और बताया करें कि सर मुझे ये क्वेश्चन नहीं आया, तो हम आपको वहाँ पे समझाने की कोशिश करेंगे। चलिए अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये हमारा दिसंबर 2013 के अंदर आया था। इसमें कहा है कि अनिल की उम्र सुनीता की उम्र से दो गुनी है। ठीक है, इसने कहा है कि दो गुनी है। तीन वर्ष पूर्व पहले उसकी उम्र सुनीता की उम्र से तीन गुनी थी। अनिल की वर्तमान उम्र क्या है वो हमें बतानी है। सबसे पहले हम यहाँ लिख देते हैं कि सुनीता की जो उम्र है वो मान लेते हैं एक्स है, तो अनिल की जो उम्र है वो क्या होगी दोस्तों, टू एक्स यहाँ पे हो जाएगी। अब देखिए तीन वर्ष पहले यानी कि तीन साल पहले की ये बात कर रहा है तो उसकी उम्र सुनीता की उम्र से तीन गुनी थी। तो अब देखिए इसमें क्या होगा, इन दोनों में हम माइनस थ्री थ्री कर देते हैं, यहाँ भी और यहाँ भी टू एक्स माइनस थ्री कर देते हैं। अब देखिए इन दोनों को बराबर करने के लिए हमें क्या करना होगा, ये देखिए इससे थोड़ा सा ध्यान से पढ़ने की ज़रूरत है। तीन वर्ष पहले उसकी उम्र सुनीता की उम्र से तीन गुनी थी, यानी कि इसकी उम्र से सुनीता की उम्र से तीन गुनी थी। तो इसको हम क्या करेंगे दोस्तों, तीन से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि जिसकी उम्र कम हो उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारी इक्वेशन इक्वल होगी। अब देखिए ये हो जाएगा थ्री एक्स माइनस तीन तिया नौ, यहाँ पे होगा टू एक्स माइनस में थ्री, ये हो जाएगा हमारे पास। अब देखिए ये जो टू एक्स है यहाँ पे आएगा तो ये हमारे पास रह जाएगा दोस्तों एक्स एक रह जाएगा, और फिर ये जो नौ है, नौ यहाँ पे आएगा, यहाँ पे ये नौ माइनस का है, यहाँ पे यहाँ के क्या हो जाएगा, इस तरफ प्लस का हो जाएगा, प्लस के नौ माइनस के थ्री तो कितना रह जाएगा हमारे पास, एक्स बराबर में क्या आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। अब देखिए एक्स क्या आया है, एक्स आया हमारे पास, सुनीता की उम्र आई है एक्स। अब अनिल की उम्र क्या होगी, छः दूनी बारह यहाँ पे आ जाएगी। और यही इसने पूछा कि अनिल की वर्तमान उम्र क्या है, तो ये है दोस्तों बारह उम्र इन्होंने दी हुई है। दोस्तों आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और अगर समझ में ना आए तो आप ये वीडियो एक बार दोबारा देखना, आपको समझ में आ जाएगी ये इक्वेशन। और अगर समझ में ना आए तो आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, अगला क्वेश्चन किस तरह से आएगा। ये देखिए, ये दिसंबर 2014 के अंदर आया था। ये देखिए इसके अंदर इसने क्या कहा है, पिता और उसके पुत्र की आयु का मध्यमान 27 वर्ष है। अब मध्यमान का मतलब होता है दोस्तों उनका हाफ एवरेज, यानी कि हाफ आधा कहते हैं मध्यमान, ठीक है। पिता और उसके पुत्र की आयु का मध्यमान 27 है, तो यानी कि टोटल योग कितना होगा दोस्तों, टोटल के लिए हम दो से मल्टीप्लाई करेंगे, सत्ताईस दूनी चौवन, यानी कि इसका अर्थ ये कि पिता और पुत्र की आयु का योग कितना है, चौवन वर्ष है। यहाँ पे हम लिख लेते हैं, जैसे कि पिता को हम पी लिख देते हैं और बेटे को हम बी लिख देते हैं, दोनों की आयु का योग कितना है, चौवन वर्ष है। अब देखिए यहाँ पे हमारी दो इक्वेशन बन रही है, एक तो सबसे पहले पिता और पुत्र की आयु का योग कितना है, चौवन। अब ये देखिए चारों के चारों ऑप्शन है ना, चारों को आप ऐड कर लेना, चारों की उम्र चौवन वर्ष आ रही है। तो सबसे पहले यहाँ से तो हमारा क्वेश्चन निकल नहीं रहा। अब दूसरा देखते हैं, अठारह साल बाद। अब देखिए अठारह साल बाद की ये बात कर रहा है, अपने पुत्र पिता अपने पुत्र की आयु से दो गुना हो जाएगा। अब देखिए ये जो ऑप्शन है ना, इन सभी में हम अठारह अठारह ऐड करके देख लेते हैं और इनमें से रैंडम तरीके से आप एक ले लीजिए, हम ले लेते हैं, जैसे ये ले लेते हैं, हम चालीस ले लेते हैं, चालीस जमा में अठारह हमने किया, ठीक है, और फिर हम चौदह जमा में अठारह करते हैं। अब देखिए चालीस और अठारह, चालीस में से अठारह ऐड किया तो ये कितना हो जाएगा, फिफ्टी एट हो जाएगा, और चौदह प्लस में अठारह करेंगे तो ये कितना आएगा दोस्तों, अठारह दूनी छत्तीस और यानी कि बत्तीस यहाँ पे आ जाएगा। अब देखिए इसमें कहा है कि अठारह साल बाद पिता अपने पुत्र की आयु से दोगुना हो जाएगा। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये दोगुना नहीं है, ये जो अट्ठावन है बत्तीस का दोगुना नहीं है, तो ये जो ऑप्शन अपना टू है ये नहीं होगा। अब हम ऑप्शन नंबर ए देखते हैं। अब ए में ए करके देखिए दोस्तों, ए करके दिखा रहा हूँ मैं आपको। ए में बयालीस वर्ष दी है, इसमें हम अठारह वर्ष ऐड कर रहे हैं। इसी तरीके से बारह वर्ष दिए, बारह में हम अठारह ऐड कर रहे हैं। बयालीस का हो जाएगा दोस्तों हमारे पास साठ वर्ष, और ये हो जाएगा बारह जमा में अठारह, ये हो जाएगा तीस। अब ये देखिए ये बिल्कुल सही आ रहा है, ये जो साठ है ये तीस का दो गुना है, ये जो नीचे वाली है ये हमारी पुत्र की आयु है और ऊपर वाली ये हमारी पिता की आयु है। तो दोस्तों इस तरीके से आप बिल्कुल आसानी से शॉर्टकट मेथड अपना के भी ये क्वेश्चन निकाल सकते हैं। और दूसरा जो ट्रेडिशनल तरीका है वो उस तरीके से निकाल सकते हैं कि पिता की आयु और पुता पिता और पुत्र की आयु का योग है वो हमारा चौवन वर्ष है, जैसे कि P प्लस में B हो गया चौवन वर्ष, तो P क्या होगा, P हो जाएगा चौवन माइनस में B, इस तरीके से आप निकाल सकते हैं और आगे फिर 18 साल का करके वो पूरा लंबा प्रोसेस करके ये क्वेश्चन आप निकाल सकते हैं। लेकिन बेटर ये रहेगा कि आप ऑप्शन में पुट अप करके देखिए, वहाँ से जल्दी ऑप्शन आ जाएगा। और अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, ये हमारा जून 2015 का क्वेश्चन है। इसके अंदर देखिए, वर्तमान में एक व्यक्ति अपने बेटे से चार गुना बड़ा है। तो इसे देखिए, इसे हम कैसे करेंगे, इसमें हम सिस्टमेटिक ढंग से चलने की कोशिश करेंगे। वर्तमान में एक व्यक्ति अपने बेटे से चार गुना बड़ा है, तो पहली लाइन से ही हमें क्वेश्चन को साथ में लेके चलना है। यहाँ पे इसने कहा है कि एक व्यक्ति अपने बेटे से चार गुना बेटा बड़ा है, तो इसमें बेटे की जो उम्र है वो मान लेते हैं दोस्तों, हमने एक्स मान ली, और जो व्यक्ति है, व्यक्ति को हम वी ही लिख लेते हैं। व्यक्ति, व्यक्ति की उम्र कितनी होगी दोस्तों, चार एक्स हो जाएगी, क्योंकि इसने कहा है कि बेटे से चार गुना बड़ा है। अपनी पत्नी से तीन साल बड़ा है, और जो इसकी पत्नी है, इसका मतलब क्या है दोस्तों, यहाँ से पढ़ने की कोशिश कीजिए, अपनी पत्नी से तीन साल बड़ा है, तो इसका मतलब क्या है, इसकी जो पत्नी है पी से डिनोट करते हैं, वो क्या होगा, चार एक्स माइनस थ्री, यानी कि सीधा सा मतलब है कि इसकी जो पत्नी है वो अपने पति से तीन साल छोटी है। ये हमारी इक्वेशन बन गई। अब आगे देखते हैं, तीन साल के बाद, तीन साल बाद की ये बात कर रहा है, तीन साल के बाद उसके बेटे की आयु पंद्रह साल हो जाएगी। अब तीन साल के बाद, तीन साल के बाद इक्वेशन क्या बनेगी, x प्लस में थ्री कितनी हो जाएगी, उसकी उम्र पंद्रह साल हो जाएगी। ये देखिए, ये इक्वेशन जो बन रही है ना, उसे समझने की कोशिश करो दोस्तों। तीन साल के बाद उसके बेटे की आयु पंद्रह वर्ष हो जाएगी। बेटे की आयु ये है, इसमें तीन ऐड कर दिए तो टोटल कितनी हो जाएगी, पंद्रह वर्ष हो जाएगी। यहाँ से x हमारा कितना आ रहा है दोस्तों, पंद्रह माइनस में तीन करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारे पास, बारह आ जाएगा। अब देखिए बारह क्या है हमारे पास, बारह है बेटे की आयु, और पत्नी की आयु की इक्वेशन क्या है, चार एक्स माइनस थ्री। अब चार एक्स की जगह जब हम बारह रखेंगे, यहाँ पे हम करके देख लेते हैं, चार इंटू में बारह माइनस में थ्री, तो बारह चौके अड़तालीस, अड़तालीस में से तीन गया, क्या आएगा दोस्तों, पैंतालीस हमारे पास आ गया। ये जो पैंतालीस है ना दोस्तों, ये पैंतालीस जो लेडीज़ है उसकी वर्तमान आयु है, ठीक है ना, उसकी प्रेजेंट आयु है। अब देखिए उस व्यक्ति की पत्नी की आयु पाँच साल बाद कितनी होगी, तो पैंतालीस के अंदर जब हम पाँच ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, पचास इसका आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से बिल्कुल आसानी से ये क्वेश्चन भी निकाल सकते हैं। बस इन क्वेश्चन में थोड़ा सा आपको सोचने की ज़रूरत होती है, बिल्कुल आसान क्वेश्चन होते हैं ये, और कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। थैंक यू दोस्तों।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम rohtash nimi है और आप सभी का स्वागत हमारे यूट्यूब चैनल Nimi g net पर। दोस्तों आज हम मैथमेटिकल रीजनिंग में औसत यानी कि एवरेज वाले क्वेश्चन करने वाले हैं। आपने इस तरह के क्वेश्चन देखे हुए होंगे क्वेश्चन पेपर में और इस तरह के काफ़ी क्वेश्चन आज तक आए हैं। दोस्तों ये क्वेश्चन करना हमारे लिए काफ़ी ज़रूरी है और ये क्वेश्चन बिल्कुल आसान है, बस थोड़ा सा हमें इनको समझने की ज़रूरत है। आप बिल्कुल आसानी से इन क्वेश्चन को कर सकते हैं दस सेकंड के अंदर। तो इस वीडियो में हम आपको बिल्कुल आसानी से बताएंगे कि आप किस तरह से ये क्वेश्चन कर सकते हैं। तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना।
दोस्तों अगर आप चाहें तो हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको बहुत अच्छे तरीके से स्टडी करवाएंगे। नंबर एक पे दोस्तों हम आपको all ten unit study notes देंगे न्यू अपडेटेड सिलेबस के अनुसार, प्लस में सितंबर 2020 में जो क्वेश्चन आए हैं उसके अनुसार हमने ये नोट्स तैयार किए हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको ऑल टेन यूनिट के Videos देंगे, एड फ्री Videos आपको मिलने वाली है। इसके साथ साथ नंबर तीन पे दोस्तों हम आपको दो हज़ार बारह से लेके दिसंबर दो हज़ार उन्नीस तक सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में विद आंसर की आपको मिलने वाले हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको दो हज़ार बारह से लेके दिसंबर दो हज़ार उन्नीस तक टीचिंग के क्वेश्चन अलग देंगे, रिसर्च के अलग देंगे, कम्युनिकेशन के अलग देंगे। इस तरह से सभी यूनिट के क्वेश्चन आपको अलग अलग मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको मोस्ट रिपीटेड होने वाले क्वेश्चन के बारे में बताएंगे, प्लस में आपको नोट्स भी देंगे। इसके साथ साथ दोस्तों फ्री में हम आपको दो हज़ार बारह से लेकर दिसंबर दो हज़ार उन्नीस तक old year question paper second भी देंगे विद आंसर की। और इसके साथ साथ दोस्तों हम आपका Live Mock Test लेंगे यूट्यूब पे। तो दोस्तों अगर आपको एक कोर्स ज्वाइन करना है तो हमें जल्दी से जल्दी व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कीजिए या फिर लिंक हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है।
ये देखिए दोस्तों, ये हमारा दिसंबर 2012 के अंदर क्वेश्चन आया था। इसके अंदर इन्होंने कहा है कि एक ग्रुप में प्रेक्षणों की संख्या 40 है, यानी कि यहाँ पे हम मान लेते हैं कि एक ग्रुप में मेंबर है 40 है, 40 मेंबर दिए हुए हैं, ये यहाँ पे हम लिख लेते हैं टोटल है 40। अब इसमें पहले 10 सदस्यों का औसत कितना दिया हुआ है, 4.5 दिया हुआ है, ये भी हम यहाँ पे लिख लेते हैं। पहले 10 का जो औसत है 4.5 यहाँ पे है। और फिर शेष 30 सदस्यों का औसत इन्होंने 35 दिया हुआ है। दोस्तों यहाँ पे मिस्टेक हो गई, 35 नहीं है, ये 3.5 है, यहाँ पे ये देख सकते हैं आप, ठीक है। तो 30 का जो औसत है वो भी हम यहाँ पे लिख लेते हैं, इक्वल टू 3.5 है। अब देखिए, अब इसने कहा कि पूरे ग्रुप का औसत क्या है, और पूरे ग्रुप का औसत निकालना बिल्कुल आसान है दोस्तों। सबसे पहले टेन, दस को 4.5 से जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा 45 आ जाएगा। और उसके बाद में 30 को जब हम 3.5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा दोस्तों हमारे पास 105 हमारे पास आ जाएगा। अब इन दोनों को हम ऐड करेंगे, ये देखिए ऐड करेंगे, ये आ जाएगा 0, पाँच और पाँच दस की 0, हासिल एक, और ये आ जाएगा 5 और ये आ जाएगा 1, यानी कि 150 हमारे पास आ गया। और ये देखिए यहाँ पे हमारे पास कितना था, टोटल कितना था, चालीस लोग थे। तो इसका औसत क्या होगा दोस्तों? औसत के लिए हम टोटल यानी कि जो हमारा यह है बटे में जो जितने भी सदस्य हैं बटे में चालीस, एक सौ पचास बटे में चालीस, जीरो से जीरो कट गई, पंद्रह बटे चार, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से बिल्कुल आसानी से आप कर सकते हैं। और आगे देखना दोस्तों, यूजीसी ऐसे ही आसान आसान क्वेश्चन देता है, हमेशा एवरेज जो है ना, एवरेज क्वेश्चन देता है यूजीसी। ऐसे नहीं है कि बहुत मुश्किल कभी नहीं देता, बस थोड़ा सा हमें ध्यान देने की ज़रूरत होती है। चलिए अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। ये देखिए, ये हमारा जून 2013 के अंदर क्वेश्चन आया था। इसके अंदर इन्होंने कहा है कि ए बी सी डी चार संख्याओं का माध्य सौ है। चार संख्याएं दी है ए बी सी डी, इनका माध्य कितना दिया है, या माध्य मतलब मीन या एवरेज हम कह सकते हैं, वो इन्होंने दिया है सौ दिया है। यदि सी सत्तर है तो शेष संख्याओं का माध्य क्या होगा, ये हमें बताना है। अब देखिए इसके अंदर क्या है कि इन्होंने एवरेज दी है और इन्होंने ये बताया नहीं है कि ए कितना है, बी कितना है और डी कितना है। अब देखिए चार संख्याओं का माध्य कितना है दोस्तों, सौ यहाँ पे दिया है, तो टोटल कितना हो जाएगा दोस्तों। सबसे पहले हम टोटल निकालते हैं, तो टोटल के लिए क्या करेंगे, चार गुना में सौ करेंगे, कितना आ जाएगा हमारे पास, चार सौ आ जाएगा। अब देखिए, अब इसने कहा है कि यदि सी सत्तर है, सी की जो वैल्यू है वो कितनी दी हुई है दोस्तों, यहाँ पे इन्होंने सत्तर दी हुई है, तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, चार सौ में से हम सत्तर माइनस करेंगे, तो ये क्या आ जाएगा हमारे पास, तीन सौ तीस हमारे पास आ जाएगा। अब इसने कहा कि शेष संख्याओं का माध्य क्या होगा, जो लास्ट में बच गई, कितनी बच गई हमारे पास, तीन संख्याएं बच गई, उनका माध्य क्या होगा। अब देखिए तीन सौ तीस बटे में तीन करेंगे हम, ये आएगा एक सौ दस यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा, और जो एक सौ दस है वो है हमारा ऑप्शन नंबर डी। तो यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से निकाल सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि कितने आसान आसान क्वेश्चन यूजीसी दे रहा है। और अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। ये हमारा दिसंबर दो हज़ार तेरह के अंदर आया था। विद्यार्थियों की एक कक्षा के प्राप्त अंकों का माध्य 65 है, यानी कि एक क्लास है उसके अंदर जितने भी विद्यार्थी हैं उनके जो अंक आए हैं उनका जो एवरेज है दोस्तों वो 65 यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है। कक्षा के आधे विद्यार्थियों का प्राप्त अंक 45 है। अब देखिए जो आधे विद्यार्थी हैं उनका जो मध्यांक यानी कि एवरेज है वो कितनी है, 45 है। और सबसे पहले एक चीज़ यहाँ पे जो टोटल विद्यार्थी है वो कितने हैं दोस्तों, 40 है हमारे पास। टोटल कितने हैं, 40, और 40 के सभी के सभी का एवरेज कितना है, 65 है। अब यहाँ पे कक्षा के आधे विद्यार्थियों का माध्य 45 है। आधे का मतलब क्या है दोस्तों, 20 जो विद्यार्थी है उनका जो माध्य है 40 फाइव है। अब क्या करना है, बचे हुए विद्यार्थियों के प्राप्त अंक का माध्य क्या है वो हमें निकालना है। अब देखिए, अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले 65 को हम 40 से गुना करेंगे तो दोस्तों ये आ जाएगा हमारे पास छब्बीस सौ, टू सिक्स डबल जीरो आ जाएगा। और आगे इन्होंने कहा है कि आधे विद्यार्थियों का माध्य कितना है, 45 है। जब हम 20 को 45 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा दोस्तों हमारे पास 900। अब देखिए, अब हमारे पास कितने विद्यार्थी रह गए, 20 हमारे पास विद्यार्थी रह गए। और यहाँ पे जो अंक है वो कितने रह गए, जब 2600 में से हम 900 माइनस करेंगे तो दोस्तों ये आ जाएगा हमारे पास 1700 आ जाएगा। अब एवरेज निकालने के लिए हम क्या करेंगे, 1700 डिवाइड बाय 20 यहाँ पे कर देंगे तो 0 से 0 कट गया और दो अट्ठे सोलह, दो पंजे दस, यानी कि 85 यहाँ से हमारा आंसर आ जाएगा। और जो 85 है वो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे दिया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से निकाल सकते हैं। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। ये देखिए, ये क्वेश्चन भी बिल्कुल आसान है। इसके अंदर क्या कहा है, 210 छात्रों का एक समूह किसी परीक्षा में शामिल हुआ। ठीक है, 210 छात्र है टोटल, वो किसी एग्जाम के अंदर बैठे। एक बटे तीन में एक, एक तिहाई में छात्रों का माध्य 60 पाया जाता है, शेष छात्रों का माध्य 78 पाया जाता है, तब संपूर्ण समूह का माध्य क्या होगा। अब ये देखिए दोस्तों, ये बिल्कुल आसान है, मैं आपको बता देता हूँ कैसे होगा ये। <clears throat> देखिए टोटल हमारे पास कितने हैं, टोटल है हमारे पास 210 है। अब देखिए एक तिहाई छात्रों का माध्य 60 है। सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि एक तिहाई कितना होता है दस, दो सौ दस का। देखिए 210 का एक तिहाई हम निकालते हैं, 210 बटे में 3 कर लेते हैं, तो ये कितना आएगा दोस्तों हमारे पास 70 यहाँ से आ जाएगा। यानी कि 70 जो स्टूडेंट है उनका एवरेज कितना है, 60 दिया है, और शेष छात्रों का 78 पाया जाता है। अब शेष छात्र कितने रहेंगे दोस्तों हमारे पास, वो रहेंगे 140 रहेंगे। ठीक है, 140 का जो माध्य है वो कितना है, 78 दिया है। अब देखिए, अब हमें टोटल का वो अब माध्य निकालना है, तो 70 को 60 से गुना करेंगे, छः सत्ता बयालीस, यानी कि बयालीस सौ आ जाएगा यहाँ से हमारे पास। और फिर 140 को 78 से मल्टीप्लाई करेंगे तो मैं अभी करके देख लेता हूँ वो कितना आएगा। 140 मल्टीप्लाई में 78, ये आ जाएगा 10,920 यहाँ से आ जाएगा, यानी कि 10,920 यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ।
अब देखिए दोस्तों यहाँ पे हम क्या करेंगे, इन दोनों को ऐड करेंगे, फिर हम, हम जो है पूरा एवरेज निकालेंगे। अब देखिए इनको जब हम ऐड करेंगे प्लस में बयालीस सौ, ये पंद्रह हज़ार एक सौ बीस आ जाएगा, पंद्रह हज़ार एक सौ बीस यहाँ से आ गया हमारे पास। अब हमें एवरेज निकालना है टोटल का, तो पंद्रह हज़ार एक सौ बीस को हम डिवाइड किससे करेंगे, दो सौ दस से हम डिवाइड करेंगे। दो सौ दस से हम जब इनको डिवाइड करेंगे, जब हम पंद्रह हज़ार एक सौ बीस को दो सौ दस से डिवाइड करेंगे तो दोस्तों ये आ जाएगा हमारे पास सेवेंटी टू आ जाएगा, और सेवेंटी टू हमारा ऑप्शन नंबर फोर दिया हुआ है। तो दोस्तों इस तरह से बिल्कुल आसानी से आप कर सकते हैं। और एक बार फिर से मैं बता देता हूँ ये आने ये क्वेश्चन कैसे आएगा। सबसे पहले हमारे पास टोटल जो दो सौ दस दिए हुए हैं, दो सौ दस में एक तिहाई छात्रों का माध्य साठ दिया है। एक तिहाई का मतलब होता है दोस्तों सत्तर जो स्टूडेंट है उनका माध्य साठ दिया है। और फिर एक जो बच गए शेष छात्र, शेष छात्र बचे हमारे पास एक सौ चालीस, एक सौ चालीस का सेवेंटी एट दिया हुआ है इन्होंने। तो अब टोटल का हमें निकालना है। टोटल का निकालने के लिए पहले सत्तर को साठ से मल्टीप्लाई करेंगे, बयालीस सौ आ गया। फिर एक सौ चालीस को सेवेंटी एट से करेंगे तो दस हज़ार नौ सौ बीस आ जाएगा। और फिर इन दोनों को हम ऐड करेंगे, इन दोनों को ऐड करने से पंद्रह हज़ार एक सौ बीस आ गया। अब पंद्रह हज़ार एक सौ बीस को दो सौ दस से हम डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास सेवेंटी टू आ जाएगा। तो इस तरह से बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। और दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन अब की बार भी आने की संभावना है, क्यों, क्योंकि ये क्वेश्चन काफ़ी सालों से आ रहे हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए, अब ये देखिए दोस्तों, ये हमारा अगस्त दो हज़ार सोलह का क्वेश्चन पेपर है। और ये क्वेश्चन दोस्तों आप सभी को करना है, अपने हिसाब से करना, बिल्कुल आसान है दोस्तों, कोई इसमें घबराने वाली बात नहीं है। जैसे जैसे हमने पीछे के क्वेश्चन किए वैसे ही ये क्वेश्चन है, आप थोड़ा सा दिमाग लगाना और देखना इसका आंसर क्या आएगा। प्रैक्टिस करना ज़रूरी है दोस्तों। और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है इस क्वेश्चन के अंदर, आपको समझ में नहीं आता है तो आप हमसे पूछ सकते हैं, आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, ये नंबर हमने दिया हुआ है। और इस नंबर से आप हमारा पेड ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको पेड ग्रुप ज्वाइन करना है तो आप हमें इस नंबर पे मैसेज कीजिए, हम आपको पूरी की पूरी जानकारी दे देंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इसी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
दोस्तों अगर आप चाहें तो हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको बहुत अच्छे तरीके से स्टडी करवाएंगे। नंबर एक पे दोस्तों हम आपको all ten unit study notes देंगे, न्यू अपडेटेड सिलेबस के अनुसार, प्लस में सितंबर दो हज़ार बीस में जो क्वेश्चन आए हैं उसके अनुसार हमने ये नोट्स तैयार किए हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको ऑल टेन यूनिट के Videos देंगे, एड फ्री Videos आपको मिलने वाली है। इसके साथ साथ नंबर तीन पे दोस्तों हम आपको दो हज़ार बारह से लेके दिसंबर दो
तक सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में विद आंसर की आपको मिलने वाले हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको 2012 से लेके दिसंबर 2019 तक टीचिंग के क्वेश्चन अलग देंगे, रिसर्च के अलग देंगे, कम्युनिकेशन के अलग देंगे। इस तरह से सभी यूनिट के क्वेश्चन आपको अलग अलग मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको मोस्ट रिपीटेड होने वाले क्वेश्चन के बारे में बताएंगे, प्लस में आपको नोट्स भी देंगे। इसके साथ साथ दोस्तों फ्री में हम आपको 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक old year question paper second भी देंगे विद आंसर की। और इसके साथ साथ दोस्तों हम आपका Live Mock Test लेंगे यूट्यूब पे। तो दोस्तों अगर आपको एक कोर्स ज्वाइन करना है तो हमें जल्दी से जल्दी व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज कीजिए या फिर लिंक हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है।